Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel The Exam Tutor में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ SSC CGL की GK/GS की previous year question series. इस सीरीज़ को हमने नाम दिया है 75 hard challenge. 75 hard challenge में क्या होगा कि मैं आपको previous year question से रिलेटेड 75 वीडियोस प्रोवाइड कराऊंगी, जिसमें GK/GS के प्रीवियस ईयर के सभी क्वेश्चंस होंगे। और अगर आप ये 75 वीडियोस अच्छे से कर लेते हो तो I assure you guys it will help you a lot in your examination, because SSC में काफ़ी क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। कुछ क्वेश्चन तो डायरेक्ट ही पूछ लिए जाते हैं और कुछ क्वेश्चन उन्हीं टॉपिक में से थोड़ा घुमा के पूछ लिए जाते हैं। और previous year question करने का एक फ़ायदा ये भी है कि आपको एक आइडिया हो जाएगा कि कैसे, अ, एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और किन किन टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। So without any delay let's start the video. देखिए, आज जो हम करने जा रहे हैं वो है फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई 2023 शिफ्ट 1 का पेपर, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, the length of the badminton court for singles is. एकल के लिए बैडमिंटन कोर्ट की लंबाई क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा 13.40 मीटर। देखिए, SSC CGL में या SSC का कोई भी एग्जाम हो उसमें स्पोर्ट्स से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। या तो, अ, टर्म पूछ ली जाती है, टर्मिनोलॉजी जो रिलेटेड होती है किसी भी स्पोर्ट्स से, या फिर जो ट्रॉफीज़ होती हैं या कप होते हैं उनको पूछ लिया जाता है। जैसे बैडमिंटन से रिलेटेड कौन-कौन से कप होते हैं, तो थॉमस कप जो है वो बैडमिंटन से रिलेटेड है, उबेर कप जो है वो भी बैडमिंटन से रिलेटेड है, और सुधीरमन कप जो है वो भी बैडमिंटन से रिलेटेड है। बात करते हैं कोर्ट की, तो कोर्ट जो है सिंगल्स और डबल्स के लिए जो लेंथ होती है वो दोनों की सेम होती है, लेकिन जो विड्थ होती है यानी कि चौड़ाई होती है वो डबल्स की क्या होती है, डबल्स में होती है 6.1 मीटर और जो सिंगल्स की होती है वो होती है four, five point one eight metre. जो सेंटर में नेट होता है, नेट की जो हाइट है वो होती है 1.55 मीटर। तो ये सब चीज़ें आप याद रखिएगा, स्पोर्ट्स से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ये सब याद करके जाइएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Who is the administrative head of the Indian Audit and Accounts Department? भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा विभाग का प्रशासनिक प्रमुख कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा the controller and auditor general, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is the largest pan India scheme to strengthen, strengthen health care infrastructure across the country with focus on primary, secondary and tertiary care services? प्राथमिक, माध्यमिक और तृतीयक देखभाल सेवाओं पर ध्यान केंद्रित करने के साथ देश भर में स्वास्थ्य देखभाल के बुनियादी ढांचे को मजबूत करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सबसे बड़ी अखिल भारतीय योजना है? तो इसका आंसर हो जाएगा पीएम अभिम।
पीएम अभीम का मतलब होता है Ayushman Bharat health infrastructure mission. PM का मतलब होता है प्रधानमंत्री या प्राइम मिनिस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार सुरक्षा के संबंध शब्द से जुड़ा हुआ है? Which of the following festivals is associated with the term ties of protection? तो ये तो हम सभी जानते हैं कि रक्षाबंधन का जो फेस्टिवल है वो सुरक्षा के संबंध शब्द से जुड़ा हुआ है, क्योंकि इसमें बहनें जो हैं अपने भाई को राखी बांधती हैं और बदले में उनसे अपनी रक्षा का वचन लेती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in October 2021 19 year old dash won the silver medal at the world wrestling championship. अक्टूबर 2021 में 19 वर्षीय ने विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीता। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है अंशु मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash emerged as the poorest state as per the first ever multi dimensional poverty index MPI prepared by NITI Aayog and launched in November 2021। NITI Aayog द्वारा तैयार नवंबर 2021 में लॉन्च किए गए पहले बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार सबसे गरीब राज्य के रूप में कौन उभरा? बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या मिजोरम? तो इसका आंसर हो जाएगा बिहार। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the consumption of fixed capital is also known as. स्थायी पूंजी की खपत को किस रूप में जाना जाता है? डेप्रीशिएशन, नेट इन्वेस्टमेंट, एप्रीशिएशन या ग्रोस इन्वेस्टमेंट? तो इसका आंसर हो जाएगा अवमूल्यन या डेप्रीशिएशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Vedic Aryans lived in the area called Sapta Sindhu which means area drained by seven rivers. One of the rivers among the seven is Jhelum. What was its ancient name? वैदिक आर्य सप्त सिंधु नामक क्षेत्र में रहते थे, जिसका अर्थ है सात नदियों द्वारा सूखा क्षेत्र। सात नदियों में से एक नदी झेलम है, इसका प्राचीन नाम क्या है? देखिए जो SSC CGL है इसमें काफ़ी लंबे लंबे क्वेश्चंस आते हैं, इनको देख के डरना नहीं है क्योंकि जो क्वेश्चन होता है वो काफ़ी सिंपल होता है। देखिए इसमें क्वेश्चन लंबा था लेकिन इसमें पूछा क्या है, सिर्फ झेलम का जो प्राचीन नाम था वो पूछा है। तो झेलम का प्राचीन नाम था वितस्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in Chola administration was the dash was the assembly in the villages which were inhabited predominantly by the Brahmanas. Chola प्रशासन में उन गांवों की सभा थी जहां मुख्य रूप से ब्राह्मण रहते थे, उसे क्या कहा जाता था जहां मुख्य रूप से ब्राह्मण रहते थे? तो उसका इसका आंसर हो जाएगा सभा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state is not a part of Tapi basin. निम्नलिखित में से कौन सा राज्य तापी बेसिन का हिस्सा नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following is used as a cooling medium for the Large Hadron Collider and the superconducting magnets in MRI scanners and NMR spectrometers? निम्नलिखित में से किसका उपयोग लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर के लिए शीतलन माध्यम और एमआरआई स्कैनर और एनएमआर स्पेक्ट्रोमीटर में सुपर कंडक्टिंग मैग्नेट के रूप में किया जाता है? नियोन, क्लोरीन, आर्गन या हीलियम? तो इसका आंसर हो जाएगा हीलियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in to in 2018 Google Doodle celebrated the 100th birthday of Mrinalini Sarabhai. She is an exponent of which of the following dance forms? 2018 में गूगल डूगल ने मृणालिनी साराभाई का 100वां जन्मदिन मनाया था। निम्नलिखित में से किस नृत्य की, नृत्य रूप की प्रतिपादक रही हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा भरतनाट्यम और कथकली। जो मृणालिनी साराभाई है ये किससे संबंधित थी? ये हैं भरतनाट्यम और कथकली से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Bharatanatyam expresses South Indian religious themes and spiritual ideas of. Bharatanatyam दक्षिण भारतीय धार्मिक विषयों और आध्यात्मिक विचारों को व्यक्त करता है, किस धर्म के? तो आंसर हो जाएगा शैविज्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who among the following musician is popular for his mastery over the musical instrument sitar? निम्नलिखित संगीतकारों में से कौन संगीत वाद्य यंत्र सितार पर अपनी महारत के लिए लोकप्रिय है? तो इसका आंसर हो जाएगा विलायत खान। विलायत खान किससे संबंधित है? ये हैं वाद्य यंत्र सितार से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following countries was the host of AFC women's Asia cup football 2022? निम्नलिखित में से कौन सा देश एएफसी महिला एशिया कप फुटबॉल 2022 का मेजबान था? तो इसका आंसर हो जाएगा अपना प्यारा भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Miss Bhakti Pradeep Kulkarni was conferred with the Arjuna award 2022 for her outstanding contribution in which of the following sports? Sushri Bhakti Pradeep Kulkarni को निम्नलिखित में से किस खेल में उत्कृष्ट योगदान के लिए अर्जुन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा चेस, यानी कि शतरंज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who among the following was the founder of Tiger Legion और फ्री इंडिया लीजन? निम्नलिखित में से कौन टाइगर लीजन या फ्री इंडिया लीजन के संस्थापक थे? तो इसका आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name a reproductive strategy in which parasites take advantage of the care of other individuals of the same species और different species to raise their young ones. उस प्रजनन रणनीति का नाम बताइए जिसमें परजीवी अपने युवा को पालने के लिए एक ही प्रजाति या विभिन्न प्रजातियों के अन्य व्यक्तियों की देखभाल का लाभ उठाते हैं। तो इसको कहा जाता है ब्रूड पैरासिटिज्म या ब्रूड परजीवीवाद, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
On the basis of tribal population 2011 identify the option that arranges the following state in ascending order. जनजातीय जनसंख्या के आधार पर उस विकल्प की पहचान कीजिए जो निम्नलिखित राज्यों को आरोही क्रम में व्यवस्थित करता है। इसमें बताना है कि किस स्टेट में कितनी जनजातीय पॉपुलेशन है 2011 की जनगणना के आधार पर। तो इसे आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में, तो इसका आंसर हो जाएगा सी बी ए, यानी कि ओडिशा का नंबर पहले स्थान पर आता है, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र और तीसरे पर मध्य प्रदेश। तो आंसर हो जाएगा C B A. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which industrial policy was the investment limit for tiny industry unit increased to rupees two lakh. किस औद्योगिक नीति में छोटे औद्योगिक इकाई के लिए निवेश सीमा को बढ़ाकर 2 लाख रुपए कर दिया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1980। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which scientist thought of the concept of steady state of the universe. किस वैज्ञानिक ने ब्रह्म-, ब्रह्मांड की स्थिर स्थिति को की अवधारणा के बारे में सोचा था? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेड हॉयल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग। अब इसमें देखिए जो कॉलम ए है इसको बी से मैच करना है। क्लोरोफाइसी में कौन आते हैं? क्लोरोफाइसी में ग्रीन एल्गी आते हैं, फियोफाइसी में ब्राउन एल्गी आते हैं, रोडोफाइसी को रेड एल्गी कहा जाता है और साइनोफाइसी को ब्लू ग्रीन एल्गी कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा B A D C. Answer हो जाएगा second, B A D C. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Ryotwari system of revenue collection in India introduced by the British was based on which theory. अंग्रेजों द्वारा शुरू की गई भारत में राजस्व संग्रह की रैयतवाड़ी प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित थी? तो देखिए जो रैयतवाड़ी सिस्टम था ये किस पर था? रिकॉर्डियन थ्योरी या रिकार्डियन सिद्धांत पर ये बेस्ड था और इसको 1820 में लागू किया गया था मद्रास में। किसके द्वारा? थॉमस मुनरो के द्वारा। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Who received the Nobel Prize in 1901 for recognition of the extraordinary services rendered by the discovery of the laws of chemical dynamics and osmotic pressure in solutions? 1901 में समाधानों में रासायनिक गतिशीलता और एस ये परासरणी दबाव होगा, ऑस्मोटिक प्रेशर को कहा जाता है परासरणी दबाव के नियमों की खोज द्वारा प्रदान की गई असाधारण सेवाओं की मान्यता के लिए नोबेल पुरस्कार किसने प्राप्त किया था? 1901 की बात हो रही है, तो इसका आंसर हो जाएगा जैकोबस हेनरिकस वेंट होफ। आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Which of the following articles of the Indian Constitution are related to citizenship? भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? तो नागरिकता से संबंधित है 5 से 11, अनुच्छेद 5 से 11 जो है वो नागरिकता से संबंधित है। सो फ्रेंड्स, ये हमारे 25 क्वेश्चंस यहीं कंप्लीट होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है, तो वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।